हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की रीडिंग में हम चेक करने वाले हैं कि new moon aapke rishte में क्या ब्लेसिंग्स एंड क्या गुड न्यूज़ lekar aaya है। रीडिंग सभी लोगों के लिए है, सभी जेंडर, सभी रिलीजन, सभी कास्ट के लोग इस रीडिंग को देख सकते हैं। मैरिड, अनमैरिड लोग इस रीडिंग को देख सकते हैं। सेम जेंडर relationship में भी जो लोग हैं वो भी इस रीडिंग को देख सकते हैं। हमारी रीडिंग सभी के लिए होती है एंड, uh, हम इसमें चेक करेंगे कि new moon आपके लिए क्या ब्लेसिंग्स, स्पेशली aapke rishte के लिए क्या ब्लेसिंग्स एंड क्या गुड न्यूज़ lekar aaya है। रीडिंग टाइमलेस है, जब भी देखेंगे ना तभी रेजोनेट करेगी, लेकिन साथ ही में जनरल है, कलेक्टिव है, सभी जोडियक साइंस के लिए है, तो ज़रूरी नहीं है सबसे रेजोनेट करे। फर्स्ट कार्ड है हमारा फ्रेंडशिप, नेक्स्ट कार्ड है हमारा डॉग, बाहर डॉग भी बार्क कर रहा है। नेक्स्ट कार्ड है हमारा क्रॉस। मैं बारी बारी से इन्हें एक्सप्लेन करूंगी, wait for few minutes. Then है हमारा माउंटेन एंड आफ्टर डैट है हमारा राइडर। 1 19 28 10 नंबर इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके लिए। 69 96 हो सकता है एंजल नंबर्स आप बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस कर रहे हो। 18 9 36 27 21 33 30 नंबर आपके लिए प्रोमिनेंट हो सकते हैं। 9 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, 10 नंबर इंपॉर्टेंट हो सकता है। R D C S N M T S P H G D O I initials आपके लिए प्रोमिनेंट और इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं। राइडर का कार्ड बताता है कि आपकी तरफ फास्ट एंड फ्यूरियस एक एक्शन आता हुआ दिखाई देता है। ये action commitment, confession, reconciliation, reunion कोई भी हो सकता है जिसका आप बहुत टाइम से वेट कर रहे हैं। एंड वही हमारा क्रॉस का कार्ड बताता है। 6 नंबर भी कई लोगों के लिए प्रोमिनेंट हो सकता है। क्रॉस का कार्ड बताता है कि डिवाइन की ब्लेसिंग्स, डिवाइन की गाइडेंस, डिवाइन की a lot of shower of blessings aapke rishte पर आ रही है। सो, अब आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जब जिस भी सुप्रीम पावर में आप बिलीव करते हो वो आपके साथ है, तो आपको किस बात का डर है। माउंटेन का कार्ड बताता है कि अभी तक इस रिश्ते में आपने बहुत स्ट्रगल को देखा है। 8 नंबर भी आपके लिए प्रोमिनेंट हो सकता है, लेकिन फाइनली उस स्ट्रगल से आप बाहर आते हुए दिखाई देते हो। ये स्ट्रगल ख़त्म नहीं होगा, आगे भी आपके लव एंड relationship में रहेगा, लेकिन चेंज ये है कि डिवाइन की ब्लेसिंग, सपोर्ट और गाइडेंस आपके साथ है।
तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। फाइनली आपकी विश फुलफिल होती हुई दिखाई देती है आपके लव लाइफ एंड relationship में। नेक्स्ट एक्शन जिसका आप बहुत टाइम से वेट कर रहे थे, डिवाइन की कृपा से आता हुआ दिखाई देता है। एंड डेफिनेटली जो नेक्स्ट एक्शन में ब्लॉकेज थी वो रिमूव होती हुई दिखाई देती है। बहुत ही पॉजिटिव एनर्जीज हैं, बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स हैं और डिवाइन आपके हमेशा साथ है। तो इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। New moon every month आता है तो जब भी आप देखेंगे रीडिंग आपसे रेजोनेट करेगी, लेकिन ज़रूरी नहीं है सबसे करे। अगर आपसे कर रही है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताएं। डॉग का कार्ड बताता है कि आप दोनों एक दूसरे की कंपनी को बहुत इंजॉय करोगे, एक दूसरे पर आंख बंद करके भरोसा करोगे, ट्रस्ट बढ़ेगा, अंडरस्टैंडिंग अच्छी होगी, एक दूसरे के साथ खुश रहोगे, एक दूसरे के साथ हैप्पी मोमेंट्स को स्पेंड करोगे। आप में से कई लोग हो सकता है फ्रेंडशिप को relationship तक लेकर जाएं और कई लोग relationship को ही फ्रेंडशिप में कन्वर्ट करें। That means a relationship with a friendship, और relationship और फ्रेंडशिप का जब कॉम्बिनेशन होता है तो थिंग्स बहुत ही स्मूथ और बहुत ही बढ़िया जाती हैं। शिप का कार्ड बताता है आप एक दूसरे के साथ बहुत टाइम स्पेंड करने वाले हो, कहीं घूम के आने वाले हो, डेट करने वाले हो, कॉल टेक्स्ट और मैसेजेस पर ढेरों बातें करने वाले हो। तो ये है ओवरऑल एनर्जी। अगर मैं कंबाइंड एनर्जीज की आपके सामने बात करूं तो नेक्स्ट एक्शन आता हुआ दिखाई देता है, ब्लॉकेजेस रिमूव होती हुई दिखाई देती हैं, आप दोनों एक दूसरे की कंपनी को एंजॉय करते हुए दिखाई देते हो, डिवाइन की प्रोटेक्शन आपके साथ है, एक दूसरे पर भरोसा आपका बन रहा है और इस भरोसे की वजह से आप भविष्य में आने वाली समस्याओं से भी बाहर निकल पाओगे और एक दूसरे के साथ आप बहुत सारा टाइम स्पेंड कर रहे हो। तो ये थी आज की रीडिंग फ्रेंड्स, एंड ये है आपके लिए ब्लेसिंग्स। गाइडेंस यहाँ पे ये है कि जब भी पावरफुल एंड पॉजिटिव चेंजेस आएँ उन्हें एक्सेप्ट करो without any doubt and go with the flow. चलो जैसे भी आपको लगे अपना बेस्ट दो और बेस्ट ही आप डिज़र्व करते हो, डेफिनेटली आपको बेस्ट ही मिलेगा। जितना पॉजिटिव रहोगे, ऑप्टिमिस्टिक रहोगे, कॉन्फिडेंट रहोगे। अगर ये रीडिंग आपको पसंद आई हो, रेजोनेट की हो तो please do like, share and comment. Personal readings की डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, जो पेड होती हैं, अगर आप चाहें तो बुक करवा सकते हैं। अभी के लिए इतना ही। May God bless you and take care.